हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BANKERMISHRA में। My name is Shobhit Mishra. I have cleared IBPS PO and IBPS clerk 2022 examination. Actually मेरा ये वीडियो बनाने का मोटिव ये है कि अभी जैसा कि RRB clerk and RRB PO के एग्जाम आने वाले हैं, अगस्त में स्टार्ट हो जाएंगे, तो उसके लिए बच्चों को प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पा रही थी। तो जैसे कि अगर कोई सिलेक्टेड कैंडिडेट या स्टूडेंट होता है तो उसको एक प्रॉपर वे पता होता है कि कैसे मैंने किया। तो मैं एक आपको एक प्रॉपर 75 डे का रूटीन बता रहा हूँ, तो जिसके थ्रू आप इसको ईजिली एग्जाम क्रैक कर पाएंगे। ठीक है, इसके बाद मैं आपको इस वीडियो में, अ, उस रूटीन को मैं बताऊंगा एंड एक टाइम टेबल भी बताऊंगा दो लोगों के लिए, एक morning shift and night shift. तो उसको आप फॉलो करके एंड इन 75 डेज में आप एग्जाम को इजीली क्रैक कर सकते हैं। तो do watch this video and do subscribe the channel also. Thank you. तो अभी देखिए, जैसे मैं मान के चलता हूँ कि एग्ज़ाम के लिए 75 डेज़ लेफ्ट हैं, ठीक है। तो बेसिकली एग्ज़ाम के लिए आपको सबसे तीन बातें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि आरआरबी का जो एग्ज़ाम होता है वो सबसे ज़्यादा ईजीएस्ट एग्ज़ाम होता है बैंक एग्ज़ाम में। एंड इसके अलावा इसको हम ये भी कह सकते हैं ये सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम भी होता है। अब आप कहेंगे एक कंट्राडिक्टरी बात बोल रहे हैं, तो देखिए एग्ज़ाम जितना ईजी होगा तो कट ऑफ उतनी ही हाई जाएगी। तो इस वजह से आरआरबी क्लर्क का एग्ज़ाम जैसे होता है 80 क्वेश्चन आते हैं तो उसकी कट ऑफ 76, 77 ऐसे कट ऑफ जाती है। तो उसमें क्या होता है कि क्वेश्चन आपसे अटैम्प्ट होंगे बट कट ऑफ भी काफ़ी ज़्यादा जाएगी, तो इसको ईजी भी कह सकते हैं और टफ भी कह सकते हैं। तो ये बात आपको दिमाग में रखनी है। सेकेंड थिंग कि आपको प्री एंड मेंस साइमल्टेनियसली लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम्स जो होते हैं इसमें आपको मेंस की तैयारी के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, तो प्री और मेंस को साथ में कवर करके चलना पड़ेगा। एक ये पॉइंट आपको दिमाग में रखना है। एंड थर्ड थिंग कि आपको कंप्यूटर अवेयरनेस, इसको जो है कब पहले से ही कवर करके चलना पड़ेगा। या तो आप प्री के एग्ज़ाम के देने के बाद तुरंत आप कवर कर सकते हैं, वरना जो है आप इसको पहले से भी पढ़ सकते हैं किसी पीडीएफ के थ्रू, या अभी मैं सोर्सेज बताऊँगा उससे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक 75 डेज़ का जो प्लान बता रहा हूँ उसको मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड करूँगा, 30, 30 एंड 15। ठीक है, तो जो पहले 30 डेज़ होंगे उसमें आपको क्या करना होगा, क्योंकि अभी मैं आप ये मान के चल रहा हूँ कि आप बिल्कुल बिगनर हैं, अभी आपको कुछ नहीं आता है, तो पहले के 30 डेज़ जो हैं आप कॉन्सेप्ट बिल्डिंग को देंगे, ठीक। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट 30 डेज़ हैं उसमें आपका रिवीजन पार्ट रहेगा, एंड जो लास्ट के 15 डेज़ हैं वो आपके प्रैक्टिस के लिए डिनोटेड होंगे। तो मैं बेसिकली पहले 30 डेज़ की बात अगर करूँ तो मैं सब्जेक्ट वाइज आता हूँ। तो सबसे पहले इंग्लिश सेक्शन। तो इंग्लिश बेसिकली एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बैंक में माना जाता है, काफ़ी अच्छे लेवल की भी इंग्लिश आती है एंड ये काफ़ी लोगों का वीक सेक्शन भी होता है। तो इंग्लिश में पता सबसे ज़्यादा बच्चे गलती कहाँ पे क्या करते हैं, बल-, बच्चे जो हैं गलती करते हैं, बच्चे इंग्लिश की स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से। बच्चे सबसे पहले क्या करते हैं कि ग्रामर देखना स्टार्ट करते हैं, किसी का वीडियो देखेंगे, वर्ब क्या होता है, नाउन क्या होता है, बच्चे यहाँ से स्टार्ट करते हैं। इंग्लिश आपको यहाँ से स्टार्ट नहीं करनी है, इंग्लिश आपको स्टार्ट यहाँ से करनी है।
सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप एक अपना रूटीन बना लीजिए। जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है, मैं तो कह रहा हूँ उसके बाद तक न्यूज़पेपर आप पढ़ने की आदत डाल लीजिए। ये ना कि केवल आपको इंग्लिश में हेल्प करेगा, ये बल्कि जीए सेक्शन में भी हेल्प करेगा। तो एक घंटा न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है। पहले आप वो न्यूज़ पढ़िए जो कि आपको इंटरेस्टिंग लगती हैं, ठीक है। उसके बाद एक आधा एडिटोरियल तो आपको डेली पढ़ना ही पढ़ना है। और आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, उसमें कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स ज़रूर फंसेंगे, तो आपके पास गूगल है, उसको आप तुरंत गूगल करिए। गूगल पे देखा आपने क्या उसका वर्ड है, आप उस वर्ड को उस न्यूज़पेपर की लाइन से लिंक करने की कोशिश करिए। आप ऐसे याद करेंगे तो भूल जाएंगे उसको दो चार दिन बाद। आप अगर उस वर्ड को उस न्यूज़पेपर से रिलेट करके याद करेंगे तो आपको जल्दी याद रहेगा। एंड मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं न्यूज़पेपर के अलावा ये तो करता ही था। एंड एक एक्स्ट्रा चीज़ जो काफ़ी लोग कहते हैं यार ये क्या ही तुम बता रहे हो, बट ये सही बात है कि मैं मूवीज़ देखता था। और मूवीज़ कौन सी देखता था, तमिल मूवी, तेलुगु मूवीज़, ये मूवी देख रहा हूँ, उसमें इंग्लिश का सबटाइटल लगा लेता था। तो क्या होता है कि इंग्लिश मूवीज़ भी देखो तो इंग्लिश आप जितनी इनहेल करेंगे एक तरीके से कह सकते हैं सबटाइटल के थ्रू, या इंग्लिश की कोई डिबेट्स आ रही हैं, मैं यहाँ पे एक इंक्लूड कर देता हूँ, आप डिबेट्स भी देख सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपकी इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। एंड जो बैंक का एग्ज़ाम का पैटर्न होता है वो आपका रीडिंग पे बेस्ड होता है, ना कि तुम्हारा ग्रामर पे बेस्ड होता है। एंड वोकैब के लिए मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहूँगा कि अभी से आपके थर्टी डेज़ हैं, एक बुक आती है वर्ड पावर मेड ईजी, इसमें रूट वर्ड्स के थ्रू सिखाया गया है। इसकी कॉपी कई लोगों ने बनाई है, अपने रूट्स वर्ड डाल दिए हैं, इतने इंपॉर्टेंट वर्ड्स ये वगैरह, बट आप मेन जो बुक है इसको लीजिए, इसमें फोर्टी फाइव सेशंस होते हैं। तो आप डेली इसका एक सेशन या दो सेशन भी करेंगे तो ईजिली आप थर्टी डेज़ में इस बुक को कंप्लीट कर सकते हैं। एंड उसके बाद आता है ग्रामर। तो ग्रामर बेसिकली बैंक में इतनी इंपॉर्टेंट होती नहीं है। अगर किसी का मन है देखने का, जिसको कुछ भी नहीं आता है, तो आप क्या कर सकते हैं, संडे वगैरह को एक घंटे आपने कोई क्लास या कोई किसी बुक से पीडीएफ से ग्रामर की देख लिया, क्योंकि बैंक में ग्रामर का इतना ज़्यादा रोल नहीं होता है, ठीक है। तो अब हम आते हैं दूसरे सेक्शन की तरफ, जो कि है रीजनिंग। तो रीजनिंग जैसे कि आपको मैंने बताया, आप अभी बिल्कुल अपने आप को बिगनर मान के चलिए। तो सबसे पहले रीजनिंग में आपको क्या करना पड़ेगा, जो सारे टॉपिक्स हैं, जैसे कि मिसलेनियस टॉपिक्स होते हैं, सिलॉग हो गया, इनइक्वलिटी हो गया, एंड कोडिंग डिकोडिंग हो गया, डायरेक्शन हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया। तो इनमें सबसे पहले आपको क्या करना है कि वीडियोस देखने हैं। हर चैप्टर का सबसे पहले आपने क्या किया, वीडियो देखा, फिर उस चैप्टर के मिनिमम हंड्रेड क्वेश्चंस उस टॉपिक के सॉल्व किए। अब वीडियो आप पुनीत सर से देख सकते हैं, सकते हैं, अंकुश सर से देख सकते हैं, जो भी आपको टीचर पसंद आए। मैं वैसे पुनीत सर से देखता था, ठीक है। तो आप पहले टॉपिक के वीडियो देखेंगे, फिर उस टॉपिक के हंड्रेड क्वेश्चन मिनिमम सॉल्व करने हैं। आप गूगल पे डाल देंगे उस टॉपिक को, क्वेश्चन आपको बहुत सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, जब आपके सारे चैप्टर्स खत्म हो गए, मतलब ये चीज़ आपको तो दिमाग में रखनी है कि डेली मिसलिनियस की प्रैक्टिस आपको नहीं छोड़नी है। क्या करेंगे आप, पजल तो स्टार्ट करेंगे थोड़े दिन बाद, बट क्या करना है, मिसलिनियस आपको ज़रूर करते रहना है, सिलॉगिज्म, इनइक्वालिटी, क्योंकि नंबर्स यहीं से कवर होते हैं। ये नंबर ऐसे हैं कि फ्री के नंबर मान के चलो, इनमें तो आपको नंबर फुल लाने ही लाने हैं, ठीक। उसके बाद ए टू जेड मतलब क्या होगा, ए बी सी डी जो आप नहीं जानते हैं उसको क्या कहेंगे, उसकी नंबरिंग जो होती है वो आपको याद कर लेनी है। ए की क्या होती है वन, जैसे सी की थ्री होती है, डी की फोर होती है, एफ की क्या होती है, ऐसे आपको सब याद कर लेनी है। रिवर्स भी इनका याद कर लेना है, इससे आपको कोडिंग में काफ़ी हेल्प मिलेगी।
अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट सेक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, वो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की स्टार्टिंग सबसे पहले अगर करनी है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्पीड मैथ्स पे वर्क करना है। इसके लिए आपको वन से लेके फिफ्टी तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, वन से लेके ट्वेंटी फाइव तक के क्यूब याद होने चाहिए, आपको टेबल याद होना चाहिए थर्टी तक का। अब ये प्रोसेस एक दिन में तो नहीं हो पाएगा, आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। डेली आपने मान के चलिए पहले दस तक के स्क्वायर याद किए, ट्वेंटी तक के, ऐसे ऐसे, एंड इनकी ट्रिक्स भी आती हैं, वीडियो आप पहले इन पर देखिए, स्पीड मैथ पे वर्क करिए। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, हर चैप्टर का जैसे पहले देखेंगे आप सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन की क्लास देखी, फिर सिंप्लीफिकेशन के हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व किए। फिर उसके बाद आपने क्या देखा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के आपने हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व किए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, सबसे पहले आपने देखा सिंप्लीफिकेशन, फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, फिर नंबर सीरीज। इन तीन टॉपिक्स को आपको कवर करना है। फिर क्या करना है, डेली जब एक बार इन टॉपिक्स को ख़त्म कर लेंगे, डेली इन टॉपिक्स के मिनिमम सिंप्लीफिकेशन के ट्वेंटी क्वेश्चन, इसके ट्वेंटी क्वेश्चन, इसके ट्वेंटी क्वेश्चन आपको डेली सॉल्व करने हैं। अब आते हैं हम अर्थमेटिक की तरफ। अर्थमेटिक में आप बिगनर हैं जैसे कि मैंने बताया, तो आपको फ़िलहाल क्या करना है, इन पांच चैप्टर्स को अभी चार पांच चैप्टर को पहले ख़त्म करना है। सबसे पहले कैसे करेंगे मैं आपको ये बताता हूँ। सबसे पहले आप किसी टीचर को फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पे डाल सकते हैं, फ्री देख सकते हैं, आपको कोई पेड कोर्स लेना वहाँ से कर सकते हैं। क्या करेंगे, सबसे पहले दो दिन आप उस चैप्टर की क्लास देखेंगे, ठीक। उस क्लास को देखने के बाद जिस दिन आपने एक क्लास देखी, इवनिंग में उसका एक बार रिवीजन जरूर करना है, यानी कि जब यानी कि जब नेक्स्ट नेक्स्ट डे भी उसकी क्लास करेंगे तब भी उसका पहले क्या करना है, रिवीजन करना है। क्लास देखी आपने दो दिन में एक क्लास निपटा सकते हैं आप, दो दिन में एक चैप्टर की क्लासेस खत्म हो जाएंगी। फिर उसके बाद क्या करेंगे, थर्ड डे उसकी क्लासेस का पूरा कंप्लीट एक रिवीजन कर देंगे, ठीक। फिर उसके बाद फोर्थ डे आपको क्या करना है, उसको चैप्टर के हाई लेवल के जो क्वेश्चंस होंगे, आप किसी हाई लेवल की बुक आ सकती है, क्वांटम कैट से लगा सकते हैं, अरुण शर्मा की कैट की बुक आती है उनसे लगा सकते हैं। हाई लेवल के आपको मिनिमम ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी जितने क्वेश्चन आप लगा सकते हैं लगाइए। पहली बार में आपसे क्वेश्चन हो सकता है ना बने, बट उस चैप्टर का जब आप कई बार रिवीजन करेंगे तो आपसे क्वेश्चन धीरे धीरे, जो क्वेश्चन पहली बार में नहीं बना होगा वो भी बनने लगेगा धीरे धीरे। फिर आपको क्या करना है, चैप्टर वाइज मॉक भी देने हैं, आपको मॉक टेस्ट भी स्टार्ट करना है। फिर ये एक प्रोसेस है, ठीक है। पहले आपने क्लास देखी, रिवीजन किया, हाई लेवल के क्वेश्चन लगाए, उस चैप्टर के मॉक दिए, ठीक, उस चैप्टर के सारे एक चैप्टर आपको तैयार हो गया। ऐसे हर चैप्टर आपको ऐसे ऐसे करना है, ठीक। अब मैं अगला सेक्शन आता हूँ जीए। जीए जैसा कि आप जानते हैं अभी अप्रैल ख़त्म हो गया है, बिल्कुल मई आने वाला। तो अप्रैल की आपको क्या करना है, पहले कोई एक मंथली पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, अफेयर्स क्लाउड की कर सकते हैं, या अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की कर सकते हैं, या ऑली बोर्ड की कर सकते हैं। अभी आ जाएगी दो तीन दिन में। तो आपको क्या करना है, उस पीडीएफ को कंप्लीट रिवाइज़ करना है, क्योंकि अभी अप्रैल का रिवाइज़ तो कर नहीं सकते हैं, ठीक। अब मैं से क्या कर देना है, आपको डेली क्लास देखनी है करंट अफेयर की। क्लास देखने से क्या होता है, उस वो चीज़ मेमोरी में काफ़ी दिन तक रहती है। आपने क्लास देखी एंड जब अगले दिन आप क्लास देखेंगे तो पिछले दिन की क्लास का आपको रिवीजन करना है। ऐसे फिर जब सैटरडे आएगा, सैटरडे को एक वीक की क्लास हो गई, आपको संडे को पूरा रिवीजन कर देना है उस वीक का। ऐसे जब चारों वीक हो जाएंगे तो एक मंथ का रिवीजन करना है। इससे क्या होता है, बच्चे कहते हैं ना कि जीए मैं भूल गया, तो इससे आप भूलेंगे नहीं जीए, ठीक। एंड लास्ट चीज़ क्या है, आपको बैंकिंग अवेयरनेस पे भी काम करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ न्यूज़ेज ऐसी आएंगी जो बैंक से रिलेटेड होंगी, तो आप जब बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ेंगे ना तो आप चीज़ों को लिंक कर पाएंगे।
तो इसको क्या करना है, आपको सैटरडे संडे को एक एक दो दो क्लास देख ली, किसी यूट्यूब पे भी आपको कई क्लासेस मिल जाएंगी, अगर कोई पेड कोर्स ले रखा है तो उससे भी मिल जाएंगी। आपको यहाँ से इन बैंकिंग अवेयरनेस को भी कंप्लीट करते चलना है साथ में ही, ठीक है। ठीक है, तो आपका ये पहले थर्टी डेज़ का टारगेट हो गया। अब मैं नेक्स्ट थर्टी डेज़ की बात करता हूँ। तो इंग्लिश में आपको ये चीज़ तो कंटिन्यू ही रखनी है, न्यूज़पेपर एंड वोकैब। अब आप मिसलिनियस पे आ जाइए इंग्लिश के टॉपिक्स की। सबसे पहले क्या करना है, अब आपको डेली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्टार्ट कर देना है। मिनिमम एक या मैक्सिमम दो तीन जितने कर पाएंगे आपको आरसी पढ़नी है, ठीक है। उनके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन होंगे, आपसे काफ़ी गलत होंगे स्टार्टिंग में, बट लेकिन धीरे धीरे जब आप रीडिंग, क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ते रहेंगे आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड होती रहेगी, तो आप ये क्वेश्चन सही करने लगेंगे। अब आपको क्या करना है, एक सेक्शनल मॉक डेली स्टार्ट कर देना है। हो सकता है कंटेंट की कई बार कमी पड़े, कुछ पीडीएफ कोर्सेज भी आते हैं, आप वो बाई कर सकते हैं, तो उसमें कई बार आपको कंटेंट की कमी नहीं पड़ेगी। तो आपको सेक्शनल मॉक तो इंग्लिश में देना ही देना है। एंड यहाँ पे भी मैंने फोर्थ पॉइंट जैसे कि हाईलाइट किया है, अब तक आप जो स्टार्टिंग के थर्टी डेज़ हैं वहाँ पे जो ग्रामर पढ़ी होगी पढ़ लेना बस। अब आपको ग्रामर पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है। मैंने जैसा कि पहले ही बताया, इंग्लिश जो है बैंकिंग में ज़्यादा ग्रामर बेस्ड नहीं आती है, ठीक। इंग्लिश की ये सेम स्ट्रेटजी रहेगी, न्यूज़पेपर फॉलो ही करना है हमेशा। अब आते हैं मैं रीजनिंग की तरफ। अब क्या करना है, रीजनिंग में आपको पजल स्टार्ट कर देनी है अच्छे से। आपको क्या करना है, डेली पजल की एक क्लास देखनी है, जो कहीं पे भी आप देख सकते हैं, पुनीत सर जैसे क्लास कराते रहते हैं और भी सर कराते रहते हैं। आप एक क्लास देखेंगे, उस क्लास के अलावा आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगी, कुछ बुक्स मिल जाएंगी। वहाँ से क्या करना है, पजल की डेली मिनिमम टेन पजल्स या सेवन पजल्स आपको डेली सॉल्व करनी है, ठीक। उसके बाद क्या करना है, अब आप जो है मेंस को भी लेना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि क्या होगा फिर बाद में आपको उतना टाइम नहीं मिलेगा। तो अब आप मेंस के लिए क्या कर सकते हैं, अल्टरनेट मेंस की क्लास देख सकते हैं, ठीक। उसके बाद मेंस की क्लास देखने के अलावा आपको एक चीज़ और करनी है, सेक्शनल मार्क्स भी अब ऐड कर देने हैं आपकी प्रैक्टिस में, क्योंकि अब आप ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, जैसे कि मान के चलते हैं अब यहाँ पे थर्टी डेज़ में लेके चल रहा हूँ, तो अब आपको सेक्शनल मॉक भी स्टार्ट कर देना है, ठीक। अब मैं आता हूँ क्वांट पे। क्वांट में जैसा कि बता चुका हूँ, स्पीड मैथ तो सेम रहेगी, simplification, number series, quadratic equation daily solve करना है। अगले अर्थमेटिक के कुछ टॉपिक्स उठाइए, उसको भी जैसे कि मैंने बताया था इसी तरीके से आपको कवर करना है। पहले class, revision, high level question, chapter wise mock, ठीक है। ऐसे अर्थमेटिक को फिर से कवर करेंगे। सेक्शनल मॉक क्वांट में भी स्टार्ट कर देना है, ठीक। फिर रिवीजन आफ्टर ईच चैप्टर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कई बार क्या होगा, परसेंटेज के रेशियो के क्वेश्चन बना लिए, चैप्टर खत्म कर दिया, अगले चैप्टर पर आ गए, दूसरे चैप्टर पर आ गए। कई बार क्या होगा, मॉक में हो सकता है क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, आप सोच रहे होंगे मॉक में क्वेश्चन क्यों नहीं बन रहे हैं, जब चैप्टर पढ़ रहा था तो बन रहे थे। तो इसका ये यहाँ पे लायक आता है, आपने रिवीजन नहीं किया एक चैप्टर के बाद। आप क्या करेंगे, एक चैप्टर दो चैप्टर जब खत्म कर लिए तो पिछले वाले चैप्टर का रिवीजन बहुत ज़रूरी है, ठीक, वो आपको ज़रूर करना है। अब आते हैं नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए। इसमें क्या करना है, अब क्योंकि एग्जाम जैसे कि मान के चले मैं आ गया आपका इस यहाँ पे आपका, ठीक, तो आपको डेली मिनिमम दो मॉक तो देने ही देने हैं। और मॉक में एनालिसिस करना है आपको, क्या मैं गलती कर रहा हूँ, इन क्वेश्चंस को फिर से सॉल्व करना है। अब जो टॉपिक्स वीक हैं उनका फिर से रिवीजन करना है।
शॉर्ट नोट्स आपको बना लेने हैं कि जैसे कि क्वांट के मैंने शॉर्ट नोट्स बना लिए, कुछ फार्मूलेज लिख लिए, कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस आए हैं उनको लिख लिया, उनसे रिवीजन किया आपने, ठीक है। आपको मॉक में नंबर्स पे फोकस नहीं करना है, फोकस करना है परसेंटाइल पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर आप परसेंटाइल पे फोकस करेंगे, ये बताता है कि आप कितने बच्चों से आगे चल रहे हैं। तो आपको मिनिमम 85 परसेंटाइल तो प्लस लाना ही लाना पड़ेगा अगर आपको प्री एग्जामिनेशन क्लियर करना है, ठीक। एंड अब मैं जैसे कि मैं बता रहा था कि कंप्यूटर, कंप्यूटर को आप प्री के बाद भी कवर कर सकते हैं। जैसे कि आपका प्री का एग्ज़ाम ओवर होगा, उसके बाद कोई भी पीडीएफ से या कोई भी ओली बोर्ड की आती है, वहाँ से आप कंप्यूटर को ईजिली कर सकते हैं। तो अब आपको मैंने ये 75 डेज़ का प्लान बता दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, आपको एक टाइम टेबल बता देता हूँ। कई बच्चे पूछते रहते हैं कि कैसे क्या मैनेज करना है, तो मैं एक बेसिकली टाइम टेबल ऐसा बताने जा रहा हूँ कि दो लोगों के लिए, जिसमें कि मेरा फेवरेट टाइम टेबल ये है मॉर्निंग वाला, एंड ये कुछ लोगों के लिए जो नाइट में पढ़ना पसंद करते हैं। तो मॉर्निंग की क्या करते हैं कि मैं बात ये बताता हूँ कि आपको चार बजे पढ़ना स्टार्ट कर देना है। इसके लिए आपको साढ़े तीन बजे उठना पड़ेगा। हो सकता है कुछ लोग को शुरुआत में काफ़ी दिक्कत हो, लेकिन आप मेरी बात मानिए कि जब तक कुछ लोग सो के उठेंगे तब तक आप एक जंग निपटा चुके होंगे पढ़ाई का, एंड उस टाइम आप उतने लोगों से आगे निकल चुके होंगे कि आप सोच भी नहीं सकते कि आपका लॉन्ग टाइम पे कितना अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। तो सुबह चार बजे से आठ बजे तक आपने एक चार घंटे का एक जंक निकाल दिया, ठीक। अब इसमें आपको क्या करना है, आप मॉक कर सकते हैं, यहाँ पे जो मॉक टेस्ट वगैरह हैं, रीडिंग इंग्लिश की कर सकते हैं, ठीक। मैं यहाँ पे अपने बता के चलता हूँ, मैं अपना ये करता था, ठीक। उसके बाद एक घंटे का आपने गैप ले लिया, आपको ब्रेकफास्ट वगैरह करना है, नहाना धोना है, जो भी करना है। फिर नौ बजे से लेके बारह बजे तक तीन घंटे का एक और आप सेकेंड जंक्स निकालिए। आपको क्या पढ़ाई को क्या करना है, ब्लॉक्स में डिवाइड कर देना है, इससे काफ़ी अच्छे से पढ़ाई हो जाएगी। अब इस ब्लॉक में आपको क्या करना है, क्वांट निपटा देनी है, क्वांट के वीडियो देखना है, प्रैक्टिस करनी है, कुछ भी जो मैंने जैसे कि स्ट्रेटजी बताई उस तरीके से यहाँ पे आपको क्वांट को निपटा देना है। अगला फिर मैंने एक घंटे का गैप दिया, आपको खाना खाना है, जो भी करना है, रेस्ट करना है। एक बजे से चार बजे तक का तीन घंटे का एक और ब्लॉक निकाल दिया। अब आपको यहाँ पे रीजनिंग कर देनी है, कितना ईजिली देखिए कवर होता सब चला जा रहा है। फिर एक घंटे का मैंने गैप दे दिया। अब पाँच बजे से लेकर सात बजे तक दो घंटे का एक ये ब्लॉक होगा जिसमें आपको जनरल अवेयरनेस कवर कर सकते हैं। आप जीए को मॉर्निंग में भी कर सकते हैं, जिसको सुबह रिटर्न होता है वो मॉर्निंग में कर सकता है, यहाँ पे मॉक को कर सकता है, अपने हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, टाइम स्लॉट्स बस देखे रहिएगा, ठीक। फिर सात बजे से आठ बजे तक आपको जो भी करना है, आराम करना है, टहलना है, फ्रेंड्स के साथ घूमना है, क्योंकि मस्त मौज मस्ती भी इंपॉर्टेंट है। तो ठीक, फिर आठ बजे से दस बजे तक का मैंने एक लास्ट स्लॉट रखा है जो कि दो घंटे का है, जिसमें आपको क्या करना है, पूरे दिन में जो रिवीजन किया उसका रिवीजन करना है, जो भी आपने पढ़ा एंड जो काम आपके नहीं हो पाए वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। देखिए आपको कितना ईजिली फोर्टीन आवर का मैंने निकाल दिया। इसमें से हो सकता है डेली आप कुछ यहाँ पे कुछ आ गया डिस्टर्बेंस हो जाए तो डेली आपका हो सकता है थोड़ा बहुत बिगड़ जाए, बट आपको क्या करना है, कंटिन्यूटी मेंटेन करनी है, क्योंकि कंसिस्टेंसी आप अगर मेंटेन करेंगे तभी आप इस एग्ज़ाम को किसी क्रैक कर सकते हैं।
एंड एक ये रूटीन मैं बता दे रहा हूँ जो बेसिकली देर में पढ़ उठना पसंद करते हैं। मान लिया मैं आठ बजे उठ उठे कोई, तो मैं मान के चलता हूँ नौ बजे से उनका डे स्टार्ट होता है, तो नौ बजे से बारह बजे तक आप एक तीन घंटे का जंग निकाल दीजिए। एक बजे से पाँच बजे तक आपका चार घंटे का हो गया, छः से आठ का दो घंटे का हो गया, नौ से साढ़े बारह साढ़े तीन घंटे का हो गया, एंड एक बजे से दो बजे तक जिसमें आपको रिवीजन करना है। एंड बाकी अपने हिसाब से स्लॉट्स में आप अपने सब्जेक्ट्स को इंक्लूड कर सकते हैं। तो देखिए आप भी ईजिली इतने आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। अब मैं जो है जैसे कि बताया है कहाँ पे कौन सब्जेक्ट्स को रखना है, ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो ठीक है, आपको समझ में आ गया। देखिए जैसे मैंने आपको पहले 75 डेज़ का एक प्लान बता दिया कैसे क्या करना है आपको, ठीक है। उसके बाद मैंने एक टाइम टेबल भी आपको बता दिया। अब आपको ईजिली इस टाइम टेबल को फॉलो करते हुए इस रूटीन को फॉलो करना है और देखना है कितनी जल्दी आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाएगा। बिल्कुल आप भरोसा रखिए, मेहनत करते रहिए, ज़रूर ही आप एक दिन सफलता को प्राप्त करेंगे। Thank you very much.
Thank you for watching this video. मैंने इस वीडियो में एक 75 डेज़ का प्लान शेयर किया, uh, जिससे कि आपको फॉलो करेंगे तो आप इजीली एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। एंड, uh, इस चैनल में मैं अभी आगे और भी वीडियोस लाता रहूँगा, जिसके लिए आप नोटिफाई कर लीजिएगा एंड आपको डेफिनेटली हेल्प होगी। Thank you for watching this video.